हेलो एवरीवन, स्वागत है आपके अपने channel learn English story time में। सहज तरीके से इंग्लिश सीखिए कहानियों के माध्यम से और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप इंग्लिश की प्रैक्टिस जारी रख सके। और आज की हमारी कहानी है My Back Is Itching. My मेरा, बैक पीठ, इज है, ईचिंग खुजला रहा। My Back Is Itching यानी मेरे पीठ में खुजली हो रही है या मेरा पीठ खुजला रहा है। राजा इस खुजली के बदले इनाम देते हैं या सजा, आइए कहानी के माध्यम से जान लेते हैं। वन एक, डे दिन, एक दिन, अ एक, किंग राजा, सौ देखे, अ एक, डर्टी मैले या गंदे, बेगर भिखारी। एक दिन एक राजा एक भिखारी को देखे, वो भी गंदे और मैले भिखारी को। रबिंग रगड़ रहे, हिज उसका, बैक पीठ, अगेंस्ट विरुद्ध या विपरीत उल्टे तरफ, द पैलेस प्रासाद, गेट्स दरवाजों। और एक दिन एक राजा एक मैले भिखारी को प्रासाद के दरवाजे के विरुद्ध या दरवाजे से उसका पीठ रगड़ते देखा। ही वह, टोल्ड बोले, हिज उसके यानी राजा के, सोल्जर्स सैनिकों, टू ब्रिंग लाना, द बेगर भिखारी, इन में, द रॉयल शाही, कोर्ट दरबार। और राजा उनके सैनिकों से भिखारी को शाही दरबार में लाने के लिए कहा। देयर वहां, ही वे यानी राजा, आस्क्ड पूछे, द बेगर भिखारी को, और राजा भिखारी से पूछे, वाई क्यों, वह थे, यू तुम, रबिंग रगड़ रहे, योर तुम्हारा, बैक पीठ, अगेंस्ट विरुद्ध या से, द पैलेस प्रासाद या महल, गेट्स दरवाजों। और राजा ने भिखारी से पूछा, क्यों तुम तुम्हारा पीठ महल के दरवाजों से या दरवाजों के विरुद्ध रगड़ रहे थे? योर मैजेस्टी महाराज, माई मेरा, बैक पीठ, वॉज था, ईचिंग खुजला रहा। और भिखारी ने राजा से कहा कि मेरा पीठ खुजला रहा था। सो इसलिए आई मैं, वॉज था, रबिंग रगड़ रहा, माई मेरा, बैक पीठ, अगेंस्ट विरुद्ध या से, द गेट्स दरवाजों। इसलिए मैं अपना पीठ दरवाजों के विरुद्ध या दरवाजे से रगड़ रहा था।
द किंग राजा टोल्ड बोले या कहे हिज उनके सोल्जर्स सिपाहियों से और राजा उनके सिपाहियों से कहा गिव दो ट्वेंटी बीस गोल्ड सोना कॉइन्स सिक्के टू को द बेगर भिखारी। और राजा ने उनके सैनिकों से कहा, भिखारी को बीस सोने के सिक्के दे दो। सून शीघ्र ही द न्यूज़ खबर स्प्रेड फैल गया। थ्रू आउट थ्रू आउट का मतलब है हर जगह, सर्वत्र या चारों तरफ़। द किंगडम यानी राज्य या साम्राज्य लाइक तरह आ एक जंगल यानी जंगल फायर आग। शीघ्र ही ये खबर चारों तरफ़ राज्य या साम्राज्य में जंगल में आग की तरह फैल गई। आफ्टर बाद में सम कुछ डेज़ दिन, कुछ दिनों बाद द किंग राजा सौ देखे टू दो पुअर दरिद्र या गरीब एंड और डर्टी गंदे या मैले बेगर्स भिखारी रबिंग रगड़ रहे देयर उनका बैक्स पीठ अगेंस्ट विरुद्ध या से द पैलेस प्रासाद या महल गेट्स दरवाजों। और कुछ दिनों बाद राजा ने देखा दो गरीब और मैले भिखारी महल के दरवाजों के विरुद्ध या दरवाजों से उनका पीठ रगड़ रहे थे। वेन जब ही वे यानी राजा आस्क्ड पूछे देम उनसे, जब राजा ने उनसे पूछा व्हाट क्या दे वे वह थे डूइंग कर रहे, वे क्या कर रहे थे? दे वे रिप्लाइड जवाब दिए दैट की देयर उनका बैक्स पीठ वह थे इचिंग खुजला रहा। और उन्होंने राजा को जवाब दिया कि उनका पीठ खुजला रहा था। द किंग राजा कॉल्ड बुलाए हिज उनके सोल्जर्स सिपाहियों को। और राजा ने उनके सिपाहियों को बुलाया एंड और सेड बोले गिव देना दीज ये बेगर्स भिखारियों ट्वेंटी बीस विप यानी कोड़ा या चाबुक। लैशेस मारना ऑन ऊपर या पर देयर उनका बैक्स पीठ पर। और राजा ने उनके सैनिकों से कहा कि इन भिखारियों को बीस कोड़े मारे जाए उनके पीठ पर। टू क्योर ठीक करना, उपचार करना या इलाज करना, देयर उनका ईच यानी खुजली। और राजा ने उनके सिपाहियों से कहा कि इन भिखारियों की खुजली के इलाज के लिए इनके पीठ पर बीस कोड़े मारो। बट लेकिन योर मैजिस्ट्री लेकिन महाराज यू आप गेव दिए द अदर दूसरे बेगर भिखारी को ट्वेंटी बीस गोल्ड सोना कॉइन्स सिक्के। लेकिन महाराज, आपने तो दूसरे भिखारी को बीस सोने के सिक्के दिए थे। और ऐसा दोनों भिखारियों ने राजा से कहा। द किंग राजा सेट बोले, राजा बोले, ही वह टोल्ड कहा द ट्रूथ सच्चाई या सच, उसने सच कहा था। ही वह वॉज़ था अलोन अकेला, वो अकेला था। सो इसलिए ही वह कुड सका या पाया नॉट नहीं, रब रगड़ना हिज उसका ओन अपना बैक पीठ, इसलिए वो अपना पीठ नहीं रगड़ पाया या नहीं रगड़ सका। बट लेकिन यू तुम बोथ दोनों आर हो लायर्स झूठे, लेकिन तुम दोनों झूठे हो। यू तुम कुड हैव कुड हैव का मतलब होता है सकता था या सकते थे। जब किसी काम को बीते कल में करने की बात अभी वर्तमान में हो रही हो, तब हम लोग कुड हैव का यूज करते हैं। और याद रखिएगा, इसके साथ हमेशा वर्ब का थर्ड फॉर्म यूज किया जाता है। रब्ड रगड़ना या रगड़े थे। ईच अदर एक दूसरे अपोस्ट्रोफी से का, की, के का उच्चारण होगा, एक दूसरे के बैक यानी पीठ। लेकिन तुम लोग दोनों ही झूठे हो, तुम लोग एक दूसरे का पीठ रगड़ सकते थे या खुजला सकते थे। यू तुम आर हो हेयर यहाँ बिकॉज़ कारण ऑफ़ का, की या के ग्रीड लालच, तुम यहाँ हो लालच के कारण। द टू दोनों बेगर्स भिखारी फेल्ट अनुभव किए या महसूस किए अशेम्ड लज्जित होना या शर्मिंदा होना, और दोनों भिखारी लज्जित हुए। राजा ने सही निर्णय लेते हुए पहले भिखारी को इनाम और दूसरे लालची भिखारियों को सजा दी। इस कहानी से हमें यही शिक्षा मिलती है, अच्छी आदतों का अनुसरण करें, बुरी आदतों और लालच में आकर किसी का अनुसरण ना करें, क्योंकि लालच का परिणाम हमेशा बुरा होता है। उम्मीद है आपको आज की कहानी अच्छी लगी होगी। अब आज का सवाल, भिखारी को इंग्लिश में क्या कहते हैं? कमेंट में इसका जवाब जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। कहानी को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबाएं। कहानी को अपने जानकारों के बीच शेयर अवश्य करें और कमेंट करें। Thanks for watching.